दोस्तों, इस लॉकडाउन के समय बहुत सारे लोग अपने आप को एंटरटेन रखने की कोशिश करते हैं, खास करके मोबाइल फ़ोन्स का उपयोग करते हैं। वैसे बहुत सारे अन्य ऑप्शंस भी अवेलेबल हैं, टैबलेट्स, लैपटॉप, डेस्कटॉप, टीवीज़ और एक और ऑप्शन है जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग किस्म का है और वो है ये। ये है Nebula Apollo बाय anker. ये एक portable projector है। वैसे दोस्तों, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म का projector है और इसकी जो क्वालिटी है ऑसम किस्म की है। प्राइसिंग है thirty six thousand seven hundred and ninety nine rupees. देखते रहिए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इसकी unboxing करके बताता हूँ। ये देखिए, इस प्रकार की बॉक्स पैकिंग है, Nebula Apollo pocket projector by Anker. ये full functional transparent touch panels के साथ में आता है। वैसे ये Android 7.1 रन कर रहा है आउट ऑफ द बॉक्स और ये बिल्ट इन speaker के साथ में आता है और जो की स्पेसिफिकेशंस है वो बॉक्स के ऊपर डिटेल्स में दिया हुआ है। चलिए, ये जो बॉक्स है इसे मैं खोल देता हूँ। कॉम्पैक्ट सा projector है तो जाहिर है जो बॉक्स पैकिंग है ये भी कॉम्पैक्ट किस्म की है। तो बॉक्स खोलते ही एक और बॉक्स आपको दिख जाएगा और इस बॉक्स के अंदर यूज़र गाइड दिया हुआ है, क्विक स्टार्ट गाइड और एक रिमोट दिया हुआ है। ये देखिए, रिमोट इस प्रकार का है, मिनिमल बटन्स के साथ में आता है। इसका उपयोग करके आप जो Key features हैं इस projector के उसे कंट्रोल कर पाएंगे। और इसके अलावा बॉक्स में आपको ये projector मिलता है। देख सकते हैं कि बहुत ही कॉम्पैक्ट किस्म का है, मैंने इसे हाथों में पकड़ा हुआ है और ये आपका on the go entertainment system बन सकता है। और इसके अलावा बॉक्स में आपको पावर अडेप्टर मिलने वाला है। तो ये देखिए, ये है Nebula Apollo pocket projector, बहुत ही कॉम्पैक्ट सा डिज़ाइन है और ये ट्रांसपेरेंट टच पैनल्स के साथ में आता है। ऊपर आप देख सकते हैं कि ये स्टिकर लगा हुआ है, इसके नीचे एक्चुअली ट्रांसपेरेंट टच पैनल है। काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इनफैक्ट मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन फिलहाल ये है projector लेंस और यहाँ पर एक डायल दिया हुआ है जिसका उपयोग करके आप बेसिकली जो फोकसिंग है वो कर पाएंगे। और यहाँ पर बटन्स दिया हुआ है और आईआर रिसीवर भी है। नीचे की तरफ HDMI पोर्ट है, डीसी इन है और USB पोर्ट दिया हुआ है। इस projector को आप ट्राइपॉड स्टैंड पर माउंट कर सकते हैं। जो रिमोट है उसमें बटन सेल बैटरीज दिया हुआ है। वैसे जो projector है ये बिल्ट इन बैटरी के साथ में आता है। फिलहाल बैटरी चार्ज नहीं है, लेकिन मैंने इसे चार्जिंग पर रख दिया है और चार्जिंग के दौरान ही मैं इसका सेटअप भी कर लेता हूँ। ये देखिए, छोटा सा स्क्रीन मैंने प्रोजेक्ट किया हुआ है वॉल पर और यहाँ पर ही मैं इसका सेटअप कर रहा हूँ। तो ये जो pocket projector है ये जैसे कि मैंने कहा Android 7.1 रन कर रहा है आउट ऑफ द बॉक्स, तो आपको उसका सेटअप करना है और इसे आप एक तरह से एंड्रॉयड बॉक्स कह सकते हैं, लेकिन इसमें प्रोजेक्शन फंक्शन है जिसके ज़रिए आपको कोई भी एक्सटर्नल डिवाइस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मतलब ये कि ये जो डिवाइस है, जो भी कंटेंट है उसे प्रोजेक्ट करने वाला है। आपको सिर्फ एक फ्लैट सरफेस चाहिए। वैसे इस portable projector का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये पोर्टेबल है, आप इसे कहीं भी ले जा सकते हैं। ये जो डिवाइस है ये बिल्ट इन वाईफाई के साथ में आता है, इसमें Bluetooth भी है, तो आप इन फीचर्स का उपयोग करके कंटेंट है आप ऑनलाइन देख पाएंगे। YouTube, Netflix, Amazon Prime, ये सारे ऐप्स को सपोर्ट करता है। इसके अलावा आप बहुत सारे अन्य ऐप्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो बेसिकली आपको जो भी फीचर्स आपको एंड्रॉयड सेटअप बॉक्स या टीवी बॉक्स पर मिलता है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और ये बहुत ही बढ़िया ऑप्शन इसलिए है क्योंकि ऑफकोर्स ये प्रोजेक्ट तो करता है, लेकिन इसमें बिल्ट इन speaker भी दिया हुआ है और जो speaker की क्वालिटी है बहुत ही बढ़िया है। इनफैक्ट आपको इसके साथ में कोई भी एक्सटर्नल speaker ले जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इतना बढ़िया speaker है। ब्राइटनेस की अगर बात करें तो इसका ब्राइटनेस है 200 एनसी, जो कि इंडोर कंडीशंस के लिए काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने लाइट का भी उपयोग किया है और जब मैं लाइट ऑन रखता हूँ तो जो स्क्रीन है, जो प्रोजेक्शन है, वो इतनी बढ़िया तरीके से विजिबल तो नहीं है। डिपेंड करता है कि जो लाइट है उसका जो सोर्स है किस एंगल पर है। और अगर मैं लाइट को ऑफ कर दूँ, जो रूम है उसे एक तरह से डार्क कर दूँ, तो ऑसम किस्म का एक्सपीरियंस आपको घर पर मिल सकता है। इनफैक्ट थिएटर टाइप एक्सपीरियंस मिल सकता है। वो इसलिए क्योंकि ये जो projector है 100 Inch तक का प्रोजेक्शन कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, 100 Inch. Speaker का जो आउटपुट है काफ़ी बढ़िया है क्योंकि इसमें 6 वॉट के speaker दिया हुआ है और इसमें जो बिल्ट इन बैटरी है ये आपको तकरीबन 4 आवर्स का नॉन स्टॉप यूसेज दे सकते हैं। एस्पेक्ट रेशियो 16:9 का है। इसमें DLP technology का उपयोग किया गया है और रिफ्रेश रेट 60 हर्ट्ज का है। वजन तकरीबन 471 ग्राम्स है। बैटरी की अगर बात करें तो इसमें 9750 mAh की बैटरी है। ये डुअल बैंड वाईफाई सपोर्ट करता है 2.4 गीगाहर्ट्ज़, 5 गीगाहर्ट्ज़। इसमें Bluetooth 4.2 technology का उपयोग किया गया है और ऑफकोर्स जैसे कि मैंने आपको बता दिया HDMI USB 2.0 port दिया हुआ है। ये Miracast और DLNA भी सपोर्ट करता है।
Con. Once we're en route, I want you to transmit a targeted con.
अब ये जो portable projector है इसमें जो USB पोर्ट दिया हुआ है उसमें अगर आपके पास कोई पेन ड्राइव है जिसमें movies है या गाने हैं तो उसे आप Connect कर सकते हैं और उसे project कर पाएंगे। इसके अलावा मान लीजिए आपके पास अमेजॉन फायर टीवी स्टिक है तो वो आप HDMI port पर डाल सकते हैं और जो अमेजॉन फायर टीवी का जो कंटेंट है वो इस projector के ज़रिए project कर पाएंगे। तो ये देखिए, ये है वो projector, काफ़ी छोटा है और ये ट्रांसपेरेंट टच पैनल्स के साथ में आता है। अब इस पैनल का उपयोग करके आप बेसिकली नेविगेशन कर पाएंगे और वैसे तो आप रिमोट से भी कर पाएंगे। इसके अलावा अगर आपके पास स्मार्टफोन है तो स्मार्टफोन पर भी आप Nebula Connect करके जो एप्लीकेशन है उसका उपयोग करके भी इस projector के साथ में Connect कर पाएंगे और स्मार्टफोन के ज़रिए भी कंट्रोल कर पाएंगे। मतलब कि स्मार्टफोन को एज अ रिमोट कंट्रोल की तरह भी उपयोग कर पाएंगे। जहाँ तक पिक्चर क्वालिटी का सवाल है, 480p इसका मैक्सिमम रेजोल्यूशन है, लेकिन आप 100 Inch तक इसे एक्सपैंड कर पाएंगे। जो projector है उसे आप थोड़ी दूर रख सकते हैं ताकि आपको 100 Inch का प्रोजेक्शन मिल जाए और ये बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस देता है इनफैक्ट, क्योंकि खास करके जो इंपॉर्टेंट चीज़ है साउंड, उसका जो क्वालिटी है बहुत ही बढ़िया है। जैसे कि मैंने कहा 6 वॉट का speaker है, साउंड आउटपुट काफ़ी अमेजिंग किस्म का है और इस projector से आपको एक तरह से होम थिएटर एक्सपीरियंस मिल सकता है कहीं भी। तो ये एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, इसलिए क्योंकि आप एक बिग एंटरटेनिंग एक्सपीरियंस कहीं पर भी ले पाएंगे। तो दोस्तों ये है Nebula Apollo और अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो ये अमेजॉन पर अवेलेबल है। उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। प्राइसिंग है 36,799 रुपीज़। ये projector आपको कैसे लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए।